अस्सलाम वालेकुम, आज हम बना रहे हैं ईद स्पेशल में beef roll. Beef roll बनाने के लिए हाफ़ के जी बीफ लेंगे और उसमें एक कप दही का शामिल कर देंगे। अब इसके अंदर हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून कुटी लाल मिर्च, वन टीस्पून ज़ीरा, वन टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून हल्दी, वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे आप पपीते का पेस्ट भी शामिल कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको तकरीबन दो घंटे के लिए मैरिनेट करके रखेंगे। अब roll के लिए चटनी तैयार कर लेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप धनिया लिया है, वो इसमें शामिल कर देंगे। और अब धनिया से थोड़ा कम हम इसमें पुदीना डालेंगे, तकरीबन three fourth cup. Half cup इसमें इमली का पेस्ट शामिल कर देंगे। हाफ टेबल स्पून ज़ीरा डाल देंगे। दो अदद लहसुन के जवे शामिल कर देंगे और तीन अदद छोटे साइज़ की मैंने हरी मिर्चें ली हैं, वो इसमें शामिल कर देंगे। हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पे मैं हैंड ग्राइंडर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास हैंड ग्राइंडर नहीं है तो आप ग्राइंडर जग भी ले सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से जो चटनी है वो ग्राइंड हो गई है। आप इसको कबाब वगैरह के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत ही मज़े की बनती है। जो बीफ हमने रेडी किया था अब हम उसको कुक कर लेंगे। यहाँ पे वन फोर्थ कप ऑयल के शामिल कर देंगे और ये मैरिनेट बीफ इसके अंदर शामिल कर देंगे। बीफ को जितना ज़्यादा देर तक मैरिनेट करेंगे वो इतना ही ज़्यादा अच्छे से गलेगा। आप इसके अंदर पपीते का पेस्ट भी शामिल कर सकते हैं। पपीते के पेस्ट से जो गोश्त है वो जल्दी गल जाता है। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी है, लेकिन हम इसके अंदर मज़ीद पानी शामिल करेंगे तकरीबन वन फोर्थ कप, ताकि जो गोश्त है वो बिल्कुल अच्छे से गल जाए। बीफ जो है वो थोड़ा टाइम लेता है गलने में, इसीलिए हम इसको तीस मिनट के लिए लो फ्लेम पर रखेंगे। देखिए तीस मिनट हो गए हैं, जो हमारा बीफ है वो अच्छे से गल भी गया है और उसका जो पानी है वो अच्छे से खुश्क हो गया है। अगर इसके अंदर थोड़ा सा भी पानी रह जाए तो आप उसको भी बिल्कुल अच्छे से ड्राई कर लें। यहाँ पे जगह बना लेंगे थोड़ी सी और उसके अंदर फॉइल रख देंगे और ये मैंने कोयला जलाया था तो वो भी इसके अंदर रख देंगे और थोड़ा सा घी डाल के इसको स्मोक दे देंगे और यहाँ इसको दो मिनट के लिए ढक के रख देंगे। बीफ रेडी हो गया है। अब हम roll की असेंबलिंग कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे paratha बना लिया था। आप paratha बाज़ार से भी ले सकते हैं और घर में भी बना सकते हैं। और इसके अंदर ये जो बीफ की बोटियाँ हमने रेडी की हैं वो रख देंगे और यहाँ पे हम प्याज रख देंगे और ये जो चटनी रेडी की थी मज़ेदार सी, ये इसके अंदर शामिल कर देंगे। हॉनेस्टली ये beef roll बहुत ही मज़े के बने थे। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपनी फैमिली को बना के खिलाइएगा। और अब हम इसको बटर पेपर में रैप कर देंगे और बिल्कुल बाज़ार जैसे roll आराम से घर में ईज़िली बन जाते हैं, बहुत ही मज़े के बनते हैं। अगर आप मेरे channel पे नए हैं तो मेरे channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। Thank you.